नमस्कार, K.P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों, आज बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन की सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास में आत्मसातीकरण के साथ निम्न में से अन्य कौन सी क्रियाएं संपन्न होती हैं? ए है आत्मसंज्ञान, बी है समंजन, सी है संकल्पना, डी है प्रत्यक्षीकरण। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास में आत्मसातीकरण के साथ निम्नलिखित में से अन्य कौन सी प्रक्रियाएं संपन्न होती हैं, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो इसको अकॉर्डिंग हम जब बात करती हैं तो समंजस की या समंजन की प्रक्रियाएं बौद्धिक विकास में आत्मसातीकरण के साथ में क्रिया होती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक में मातृभाषा का विकास निम्नलिखित में से किस सामाजिक संस्था द्वारा संपन्न होता है? ए है विद्यालय, बी है पास पड़ोस, सी है परिवार, डी है मित्र मंडली। तो क्वेश्चन पूछा है कि बालक में जो कि भाषा विकास है कौन सी या निम्नलिखित कौन सी सामाजिक संस्था के द्वारा संपन्न होता है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि आप बात करते हैं बालक में प्राथमिक भाषा लेवल जो स्टार्ट होता है या हम कहते हैं भाषा का जो विकास शुरुआत होती है वो परिवार से होती है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा सामाजिक संस्था द्वारा संपन्न होता है परिवार द्वारा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक बालिकाओं का समाजीकरण भिन्न भिन्न में से किस कारण होता है? ए शारीरिक रचना के कारण, बी आनुवंशिकता के कारण, सी दोनों से अलग अलग भूमिका प्रोत्साहकता के कारण, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा है कि बालकों बालिकाओं का समाजीकरण भिन्न भिन्न किस कारण से होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं बालक और बालिकाओं का समाजीकरण दोनों से अलग अलग भूमिका प्रतिष्ठा के कारण होता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सी आंसर हो जाएगा। टिक करेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, संग्रह करने की प्रवृत्ति मुख्य या प्रमुख लक्षण है। ए है प्रौढ़ावस्था का, बी है किशोरावस्था का, सी है बाल्यावस्था का, डी है शैशवावस्था का। तो क्वेश्चन पूछा है कि संग्रह करने की प्रवृत्ति प्रमुख लक्षण क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं बाल्यावस्था का संग्रह करने की प्रमुख लक्षण या प्रवृत्ति होती है, तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम को स्थायी बनाने हेतु निरंतर अभ्यास किया जाता है। ए विमर्शी चिंतन स्तर के शिक्षण में, बी ए अवबोध स्तर के शिक्षण में, सी ए स्मृति स्तर के शिक्षण में, डी ए उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा कि अधिगम को स्थायी बनाने के लिए निरंतर अभ्यास किया जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है स्मृति स्तर को या स्तर के शिक्षण में अधिगम को स्थायी बनाने हेतु निरंतर अभ्यास किया जाता है, तो आंसर करेक्ट होएगा इसका हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कठोर मानसिक अभ्यास किया जाता है। ए स्मृति स्तर के शिक्षण में, बी ए अवबोध स्तर के शिक्षण में, सी ए विमर्शी चिंतन स्तर के शिक्षण में, डी ए स्वतंत्रता स्तर के शिक्षण में। तो क्वेश्चन पूछा है कि कठोर मानसिक अभ्यास किस प्रकार से किया जाता है, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करती है विमर्शी चिंतन स्तर के शिक्षण में कठोर मानसिक अभ्यास किया जाता है, तो आंसर करेक्ट होगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्रूनर के मतानुसार बालकों के विकास की अंतिम अवस्था है। ए प्रतिबिंबात्मक अवस्था, बी है सक्रियात्मक अवस्था, सी है प्रत्यात्मक अवस्था, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा कि ब्रूनर के अनुसार या मतानुसार बालकों के विकास की अंतिम अवस्था क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे ब्रूनर के अनुसार प्रत्यात्मक अवस्था बालकों के विकास की अंतिम अवस्था कहलाती है, तो आंसर करेक्ट होगा इसको हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। बालकों के सामाजिक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में कारकों में से कौन सा कारक उत्तरदायी है? ए परिवार, बी है पास पड़ोस, सी है विद्यालय, डी है ए व सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा है कि बालकों के सामाजिक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कारकों में से कौन सा कारक उत्तरदायी है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं परिवार व विद्यालय दोनों ही या तीनों ही तीनों ही बालकों के सामाजिक विकास के संदर्भ में कारक उत्तरदायी होते हैं, तो आंसर करेक्ट होएगा इसका हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से या निम्नलिखित में कौन सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है? ए है मौलिकता, बी है प्रवाह, सी है मितव्ययता, डी है उपयोगिता। तो क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में कौन सृजनात्मकता का संबंधित नहीं है? तो क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। सीटेट में इस प्रकार क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। तो जैसे क्वेश्चन को पूछा गया, पहले क्वेश्चन को समझेंगे, के अकॉर्डिंग आंसर देंगे। या क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है तो इसका आंसर भी हमें नहीं में देना होगा। तीन या पॉजिटिव होंगे और एक नेगेटिव होगा, वही आपका आंसर होगा। तो जैसे कि अभी बात करती है मितव्ययता सृजनात्मकता का संबंधित नहीं है, तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षकों को कक्षा में नवीन ज्ञान देते समय उसका संबंध छात्रों के दैनिक जीवन की क्रियाओं से स्थापित करना चाहिए। इस कथन में निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम सिद्धांत निहित है? ए है बहुप्रत्यात्मक सिद्धांत, बी है संबंध प्रत्यावर्तन सिद्धांत, सी है मानसिक स्थिति का सिद्धांत, डी है सबलीकरण का सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षकों को कक्षा में नवीन ज्ञान देते समय उसका संबंध छात्रों के दैनिक जीवन से, दैनिक जीवन की क्रियाओं से स्थापित करना चाहिए। तो यह कथन है जो कि निम्नलिखित में से किस अधिगम सिद्धांत से जुड़ा हुआ है, निहित है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग बात करती है, यह संबंध प्रवर्तन सिद्धांत से संबंधित है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है? ए सत्ताधारी नेतृत्व, बी है प्रजातांत्रिक नेतृत्व, सी है हस्तक्षेपी नेतृत्व, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा है कि प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर होगी, यह क्वेश्चन में पूछा है। तो जैसे कि अभी बात करती है प्रजातांत्रिक नेतृत्व प्रधानाध्यापक और वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में नेतृत्व शैली सबसे अच्छी होगी। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्रियात्मक बोध निम्नलिखित में से किस तथ्य की पूर्ति करता है? ए सिद्धांतों का निर्माण, बी है कक्षागत समस्या का समाधान, सी है सिद्धांतों का परीक्षण, डी है शिक्षण विधि को कक्षा में लागू करना। तो क्वेश्चन पूछा है कि क्रियात्मक शोध निम्नलिखित में से किस तथ्य की पूर्ति करता है, यह क्वेश्चन में पूछा है। तो इसके बात करती है कक्षागत समस्या समाधान क्रियात्मक शोध है जो कि तथ्य की पूर्ति करता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हो रहा यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में क्वेश्चन देखेंगे, विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है? ए है किशोरावस्था, बी है प्रौढ़ावस्था, सी है मध्यावस्था, डी है वृद्धावस्था। तो काफी क्वेश्चन अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा कि विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है? तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर होना चाहिए किशोर अवस्था को कहा गया है। तो आंसर करेक्ट पड़ेगा इसका हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक अथवा बौद्धिक विकास का पूर्व संक्रियात्मक स्तर की अवधि निम्नलिखित में से होती है। ए है जन्म से दो वर्ष, बी है दो वर्ष से नौ वर्ष तक, सी है दो वर्ष से सात वर्ष तक, डी है सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक। तो क्वेश्चन पूछा कि पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक और बौद्धिक विकास का पूर्व संक्रियात्मक स्तर की अवधि जो होती है निम्नलिखित किसमें से होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि अभी बात करती हैं दो से सात वर्ष की अवधि होती है जो कि संज्ञानात्मक और बौद्धिक विकास का पूर्व संक्रियात्मक स्तर की अवधि कहलाती है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें जिससे कि जो भी स्टूडेंट सीटेट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित हो। तो क्वेश्चन देखेंगे, थर्स्टन द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांत को कहा जा सकता है। ए है एक राजकीय सिद्धांत, बी है अल्पतंत्रीय सिद्धांत, सी है अशासकीय सिद्धांत, डी है पदानुक्रमित सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा है कि थर्स्टन द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांत को क्या कहा जाता है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं थर्स्टन द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांत को अल्पतंत्रीय सिद्धांत कहा जाता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि व्यक्ति की एकीकृत क्षमता है जो संबंधित होती है। ए है उद्देश्यपूर्ण कार्यों से, बी है तार्किक चिंतन से, सी है प्रभावपूर्ण व्यवहारिक अभिव्यक्ति से, डी है उपरोक्त सभी से। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा कि बुद्धि व्यक्ति की एकीकृत क्षमता है जो किससे संबंधित है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं उद्देश्यपूर्ण कार्यों से, तार्किक चिंतनों से, प्रभावपूर्ण व्यवहारिक अभिव्यक्ति से बुद्धि व्यक्ति की एकीकृत क्षमता है जो कि संबंधित होती है। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, परीक्षाओं में विद्यार्थी की उत्तर पुस्तिकाओं को जांचते समय परीक्षकों को चाहिए कि वे ए उदार दृष्टिकोण अपनाएं, बी ए कठोरता के साथ साथ गहनता से जांचें, सी ए वस्तुनिष्ठता के साथ साथ यथातथ्य जांचें, डी ए मध्यम दृष्टिकोण रखकर जांचें। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा कि परीक्षाओं में विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिकाओं को जांचते समय परीक्षकों को चाहिए कि वे किस प्रकार से छात्रों के अकॉर्डिंग दृष्टिकोण अपनाएं। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करती है वस्तुनिष्ठता के साथ यथा जांच जांचें और परीक्षाओं में जांच या परीक्षा उत्तर परीक्षाओं में विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिकाओं को जांचते समय परीक्षकों को यह कार्य करने चाहिए। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी बालक को कक्षा शिक्षण विधियों या गतिविधियों में सक्रिय भाग लेने हेतु शिक्षक को चाहिए कि वह ए विद्यार्थियों को समय समय पर सचेत करे, बी ए समय समय पर दंडित करे, सी ए सकारात्मक प्रेरकों का समय समय पर उपयोग करे, डी ए विद्यार्थियों में आत्मगौरव तथा आत्मसम्मान का विकास करे। तो क्वेश्चन पूछा कि किसी बालक को कक्षा शिक्षण गतिविधियों में शामिल करने या सक्रिय भाग लेने हेतु शिक्षक को क्या करना चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करती है अध्यापक को किसी बालक में या किसी बालक को शिक्षण गतिविधियों में शामिल करने के लिए सक्रिय रूप से सम्मिलित करने के लिए अध्यापक को सकारात्मक प्रेरकों का समय समय पर उपयोग करना चाहिए। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक सफल शिक्षक वह है जो ए शांत रहता है और अपने कर्तव्य का निर्वहन करता है, बी सहनशील होने के साथ साथ अधिनायकवादी दृष्टिकोण रखता है, सी कक्षा में जाने से पूर्व पढ़ाए जाने वाले पाठों अथवा विषय वस्तु की पूरी योजना तैयार कर लेता है, डी विभिन्न बोर्ड परीक्षाओं में प्रयोगात्मक परीक्षाओं के लिए आमंत्रित किया जाता है। इस प्रकार से ऑप्शन दिए गए हैं। तो क्वेश्चन पूछा कि एक सफल शिक्षक वह है जो कि किस प्रकार से होना चाहिए, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है यहाँ पे एक शिक्षक के बारे में पूछा जा रहा है, एक शिक्षक को कक्षा में जाने से पूर्व पढ़ाए जाने वाले पाठों अथवा विषय वस्तु की पूरी तैयारी या योजना तैयार कर लेनी चाहिए। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे सी, कक्षा में जाने से पूर्व पढ़ाए जाने वाले पाठों अथवा विषय वस्तु की पूरी योजना तैयार कर लेता है। तो आंसर करेक्ट है सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पहले क्वेश्चन देखेंगे फिर ऑप्शन देखेंगे इसके। क्वेश्चन पूछा कि एक विद्यालय में विद्यार्थियों की योग्यता का आधार बनाकर सेक्शन ए बी सी उनकी घटती योग्यता क्रम के अनुसार बनाए गए, इस परिस्थिति में आप किस सेक्शन को पढ़ाना अधिक पसंद करेंगे? तो क्वेश्चन पूछा है कि अब ऑप्शन देखेंगे इसके। ऑप्शन है ए ए ए है, ए सेक्शन रखा गया है, बी में बी सेक्शन रखा गया है, सी में सी सेक्शन रखा गया है और डी में कोई भी सेक्शन हो जो आपको दिया जाए, यह दिया गया है। तो जैसे कि क्वेश्चन में एक बार आप देखेंगे तो क्वेश्चन पूछा कि एक विद्यालय है उसमें विद्यार्थियों की योग्यता के अनुसार सेक्शन बनाए गए ए बी सी, तीन सेक्शन है और उनकी घटती योग्यता के अनुसार क्रम में यह सेक्शन बनाए गए हैं, जो कि अगर इस स्थिति में आपको कक्षा दी जाती है पढ़ाने के लिए तो आप कौन सी कक्षा को पढ़ाने के लिए पसंद करेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती हैं, इस प्रकार की क्रिएटिविटी है या चीजें की जा रही हैं क्लास के अंतर्गत या विद्यालय में, तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए कि कोई भी सेक्शन हो जो आपको दिया जाए और हमें अपने अकॉर्डिंग या अपनी शिक्षण विधियों से बेस्ट बेस्ट तरीके से सिखाना होगा और अच्छे से अच्छे तरीके से उन्हें सिखाना होगा। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारा डी, कोई भी सेक्शन जो आपको दिया जाए टीचर को उन्हें पढ़ाना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण का प्रमुख प्रयोजन है ए विद्यार्थियों में सामाजिक कुशलता उत्पन्न करना, बी है व्यवहार में परिमार्जन लाना, सी है विद्यार्थियों के ज्ञान स्तर में वृद्धि करना, डी है विद्यार्थियों में वातावरण के साथ समायोजन स्थापित करने का कौशल उत्पन्न करना। तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षण का प्रमुख प्रयोजन क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे विद्यार्थियों में या उनके व्यवहार में परिमार्जन लाना शिक्षण का प्रमुख प्रयोजन है, तो आंसर क्या करेक्ट होगा इसका उत्तर हमारा यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। कक्ष क्लास माफ कीजिए, क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रक्रिया में सफल संवाद का परिणाम माना जाएगा। ए है उच्च अधिगम स्तर, बी है सामान्य अधिगम स्तर, सी है न्यूनतम अधिगम स्तर, डी है प्रभावी अधिगम स्तर। तो क्वेश्चन पूछा है कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया में सफल संवाद परिणाम का यह किस प्रकार का माना जाएगा, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती है कक्षा कक्ष में प्रक्रिया संवाद या सफल संवाद तभी माना जाएगा जब उनमें उच्च अधिगम स्तर होगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका उत्तर हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, श्रेष्ठ कक्षा कक्ष प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका होती है। ए है सहयोगी के रूप में, बी है नियंत्रक के रूप में, सी है अनुशासक के रूप में, डी है नेता के रूप में। तो क्वेश्चन पूछा कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका क्या होनी चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं सहयोग के रूप में होनी चाहिए, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम प्रक्रिया में स्वतंत्र चर होता है। ए शिक्षक, बी है छात्र, सी है पाठ्यक्रम, डी है विद्यालय। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में स्वतंत्र चर होता है। सो स्वतंत्र चर के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे स्वतंत्र चर हो जाएगा यहाँ पे हमारा शिक्षक, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मकता में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आवश्यक नहीं है? ए है मौलिकता, बी है विद्वत्ता, सी है प्रभावशीलता, डी है सक्रियशीलता। तो क्वेश्चन पूछा कि सृजनात्मकता में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आवश्यक नहीं है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो नहीं में क्वेश्चन पूछा गया है और उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना होगा। यहाँ तीन पॉजिटिव में होंगे और एक नेगेटिव में होगा, वही आपका आंसर होगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं सक्रियशीलता सृजनात्मकता का विशेषता नहीं है, तो आंसर करेक्ट होएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, यह कथन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यह संबंधित है क्रो व क्रो को, B A Bankim, C A James Drever, D A Torresen. तो क्वेश्चन पूछा कि सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है और कथन पूछा गया यह कथन किससे संबंधित है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए, क्रो एवं क्रो से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सामाजिक समाजार्थिक माफ कीजिए समाजार्थिक मुद्दों की या मुद्दों से सूझ रहे या जूझ रहे उन बच्चों को जिनकी प्रतिभा प्रभावित हो रही है या हो सकती है को सहायता करता है। ए है स्व अधिगम मॉडल, बी है विविधित निर्देश, सी है पाठचर्या का विस्तार, डी है संज्ञानात्मक वर्गीकरण। तो क्वेश्चन पूछा कि समाजार्थिक मुद्दों से जूझ रहे उन बच्चों को जिनकी प्रतिभा प्रभावित हो सकती है को किस प्रकार से सहायता करता है, यह क्वेश्चन में पूछा है। तो जैसे कि आप बात करती हैं स्व अधिगम मॉडल को सहायता करता है, तो आंसर करेक्ट होएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं के क्षेत्र हो सकते हैं। ए रुचियों के, बी है सीखने के, सी है चरित्र के, डी है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा है कि एक कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं या व्यक्तिगतताओं के क्षेत्र को या हो सकती है, या क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करती है एक कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं के क्षेत्र हो सकते हैं रुचियों के, सीखने के, चरित्र के। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ये सभी डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि या आईक्यू के बीच होगी। ए 50 से उनसठ, बी ए 70 से नवासी, सी ए 90 से 109, डी ए 110 से 129। तो क्वेश्चन में पूछा है कि औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि या आईक्यू लेवल पूछा गया कितना होगा, यह क्वेश्चन में पूछा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं औसत बुद्धि बालकों का जो आईक्यू लेवल होता है वो होगा हमारा 90 से 109। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आवश्यकता का पदानुक्रमण सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया था। A Watson, B A Maslow, C A Kohler, D A Pavlov. तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा कि आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे करती है आवश्यकता का सिद्धांत पदानुक्रम सिद्धांत है जो कि मैस्लो के द्वारा प्रतिपादित किया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।